क्या आप जानते हैं State Bank of India जिसे SBI Bank भी कहा जाता है ये बैंक कितना पुराना है मैं आपको बताता हूँ सन 1806 में इस बैंक की स्थापना Bank of Calcutta के नाम से हुई थी जो बाद मैं Bank of Bengal के नाम से जाना गया इसके बाद सन 1921 में Bank of Bengal, Bank of Bombay और Bank of Madras एक साथ मिल गए जिसके बाद Imperial Bank of India बना इसके बाद आजात भारत में 30 अपरेल 1955 को Imperial Bank of India का नाम बदल कर भारतिये State Bank या State Bank of India रख दिया गया तो दोस्तो कैसी लगी आपको ये जानकारी कमेंट सेक्षन में जरूर बताईए इसी तरह की और अच्छी जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब जरूर करें और अगर इस्टाग्राम पर हो तो फॉलो जरूर करें धन्यवाद